नमस्कार, मैं दीप्ति आज लेकर आई हूँ एक ऐसी रेसिपी। घर में कोई भी सब्ज़ी ना हो, फिर भी आप अगर ये बनाकर खाएँगे ना तो दो की जगह चार रोटियाँ खाएँगे। इतनी टेस्टी और इतनी लाजवाब है ये रेसिपी। तो चलिए फटाफट से वीडियो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। पसंद आए रेसिपी तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। तो यहाँ पर ये मज़ेदार सी रेसिपी मैंने बनाई है कर्ड से, कर्ड यानी कि दही से। तो चलिए यहाँ पर इसको देख लेते हैं कैसे बनाया है। यहाँ पर लेना है हमें दही। दही बहुत खट्टी नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल सिंपल दही, ताज़ी दही होनी चाहिए, तभी ये रेसिपी अच्छी लगती है। तो या तो आप इसको मिक्सी के जार में डालकर फेंट दीजिए या फिर इसी तरह से आप चम्मच की सहायता से इसको आराम से फेंट सकते हैं। ये एकदम से स्मूथ हो जाना चाहिए, ठीक है। ये देखिए कितने अच्छे से ये फिट गया है। अब हम इसको साइड में रख देंगे और फटाफट से यहाँ पर ले लेंगे कढ़ाई। कढ़ाई में डालेंगे ऑयल। मैंने यहाँ पर सरसों का तेल लिया है, यानी कि मस्टर्ड ऑयल। और ऑयल जैसे ही गर्म होगा यहाँ पर हम डाल देंगे हींग। हींग की क्वांटिटी आप देख रहे हैं, ये चार से पाँच चुटकी है। थोड़ी सी यहाँ पर मैंने राई डाली हुई है, आप यहाँ पर पीली वाली राई भी ले सकते हैं। जीरा डाल देंगे आधा चम्मच और इन सभी चीज़ों को अच्छे से चटकने देंगे ताकि ये तड़का जैसा हो जाए। फिर यहाँ पर मैंने ली है पाँच से छः कलियाँ लहसुन की, एक इंच टुकड़ा अदरक का। और यहाँ पर आप हरी मिर्ची भी डाल सकते हैं, पर मैंने हरी मिर्ची को स्किप कर दिया है, मैंने यहाँ पर चिली फ्लेक्स लिया है। तो यहाँ प्याज है, ये इसी तरह से मैंने कट कर लिया था और इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से यहाँ पर फ्राई करते जाएँगे, ठीक है। तो kari patta लीव्स भी डाल दीजिए इसमें, kari patta लीव्स से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। साथ में जाएँगी इसमें दो सूखी लाल मिर्च और यहाँ पर इन सभी चीज़ों को हमें अच्छे से भूनना है। अब यहाँ पर इन मिर्ची को हम निकाल देंगे क्योंकि मिर्ची एकदम से डार्क हो जाएगी भुनते हुए। मिर्ची को हम बाद में जब हम डेकोरेट करेंगे ना तब हम इसको रख देंगे। अब यहाँ पर बारी आती है मसालों की, तो धनिया पाउडर साथ में लेंगे हम बहुत ही थोड़ी सी हल्दी, चिली फ्लेक्स, इसको आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं। और अब यहाँ पर जाएगा कश्मीरी लाल मिर्च, garam masala. इन सभी चीज़ों को यहाँ पर अच्छे से इस तरह से मिक्स कर दीजिए। तो यहाँ पर आप चाहें तो थोड़ा सा बिल्कुल पानी ऐड करके इन मसालों को भी भून सकते हैं, एक से दो चम्मच पानी डालकर। नहीं तो आप तेल में ही इन मसालों को भून लीजिए। नमक डाल दीजिए टेस्ट के अकॉर्डिंग। और अब ये सूखी वाली जो लाल मिर्च हमने यहाँ पर रखी थी ना फ्राई करके, उनको डाल देंगे। तो मैं बीच-बीच में आंच बंद कर देती हूँ क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा तेज़ आंच रहेगी ना तो ये मसाले जल्दी से जल जाते हैं। और अब हम यहाँ पर डाल देंगे फिटी हुई दही।
जब हम दही डालेंगे तब हम फ्लेम को बिल्कुल बंद कर देंगे। कई बारी लोगों को चांस रहता है ना कि दही फट जाएगी, तो आप फ्लेम को बिल्कुल से बंद कर दीजिए और यहाँ पर पहले मसालों के साथ अच्छे से इसको मिक्स कर दीजिए। अगर बाई चांस, वैसे तो आप इस तरीके से बनाएंगे तो कभी भी दही नहीं फटती है, जिस तरह से मैंने बनाया है कि आप आंच को बंद कर दीजिए मसाले भूनने के बाद, फिर आप फिटी हुई दही डालिए। लेकिन बाई चांस अगर दही फट जाती है तो आपको करना क्या है, आपको आधा चम्मच बेसन लेकर उसको हल्का सा घोल दीजिए थोड़े से पानी में और फिर दही में डाल दीजिए और उसको अच्छे से चला दीजिए। जब आप बेसन डालेंगे ना तो फिर आपको थोड़ा सा पकाना पड़ेगा या फिर बेसन आप भुना हुआ डालिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने बिल्कुल एक मिनट के लिए फ्लेम को ऑन किया था ताकि ये जो दही है उसके ऊपर मसाले का अच्छा सा कलर आ जाए और जो मसाले और तेल वगैरह है वो रिलीज़ होकर ऊपर आ जाए। बस दही डालने के बाद आपको इसे ज़्यादा देर नहीं बना पकाना है। ऊपर से हरा धनिया डालिए और इसको सर्व कर दीजिए। तो अगर कभी आपके पास सब्ज़ी नहीं है, बेसन वेसन की सब्ज़ी आपका बनाने का मन नहीं है, दाल खाने का मन नहीं है ना, तो ये ना Dahi Tadka की रेसिपी आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत अच्छी लगती है और टेस्ट भी बहुत लाजवाब आता है। आप इसके साथ रोटी स्पेशली खाइए, बहुत अच्छी लगती है, और चावल। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो, रेसिपी पसंद आई हो तो एक लाइक कर दीजिएगा और अगर आपको रेसिपी ट्राई करें ना और आपको अच्छी लगे तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको कैसी लगी। तो प्लीज़ वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब मी।